नमस्कार स्वागत है आपका Capital TV बिहार में मैं हूँ आपके साथ निम्मे सन्हा बिहार में जिस तरह नितीश बाबू दल बदलने में माहिर है ठीक उसी तरह बिहार के कुछ नेता नितीश बाबू के खिलाफ मौचा निकालने में माहिर है इसका ताजा उदारन तो आपके सामने है जिहां उपेंद्र कुश्वाहा आरसीपि सिंग समेट कई चर्चित नेताओं ने नितीश बाबु को दे डाला है धोखा क्या है ये पूरा मामला देखे इस रिपोर्ट में कुश्वाह का मोर्चा बिहार के सियासी गल्यारों में हर रोज इक नया मोड आता है लेकिन बिहार के सियम नितीश बाबु भी हार मानकर सियम की कुरसी छोड़ने वालों में से नहीं है नेताओं के मोर्चे को दरकेनार करते हुए कभी गटबंधन जोड़ कर कुरसी बचाते हैं तो कभी गटबंधन तोड़ कर कुरसी बचाते हैं लेकिन यहाँ पर उपेंद्र कुश्वाह भी कोई कम नहीं है उन्होंने तो मानों ये निर्ने ले लिया हो कि पार्टी के अंदर रहकर ही पार्टी को टेंशन देने का काम करते रहेंगे बहार की राज़निती में समय सब की नजर सत्ताधारी जेडियू में चल रहे सियासी उठापटक पर है पार्टी संसदिय बोर्ट के प्रमुक उपेंद्र कुश्वाह ने खुले अंदाज में बगावती तेवर अक्तियार कर रखा है जिस तरह उन्होंने जेडियू के शिर्ष नेत्रित्व के खलाफ पार्टी में रहकर मोर्चा खोल रखा है वो बेहत चौकाने वाला है पार्टी से कारवाई नहीं किये जाने की एहम वजह है उपेंद्र कुश्वाह ने जदियू में अपनी पार्टी राश्ट्रिय लोग संता पार्टी का विलाय किया है ऐसी परिस्थिती में कुश्वाह अगर बीजेपी में जाते हैं तो वो सिर्फ जदियू के एक नेता के रूप में जाएंगे इन हालत में बीजेपी कुश्वाह का मुल्यांकन भी करेगी वैसे संभावना यह भी जताई जा रही है कि कुश्वाह के साथ कई सांसद और विधायक भी है ऐसे इस्थिती में GDU से अलग होते हैं तो वो कितने विधायकों या नेताओं को अपने साथ ले सकते हैं इस पर BJP की नजर जरूर रहेगी वहीं आपको यह भी बता दें कि माना जाता है कि कुश्वाह ने अपनी हिस्सेदारी की मांग कर इसी का संकेत दिया है इससे पहले भी GDU के पुरवध्याक्षा RCP सिंग के साथ भी पार्टी में यही स्थिती बनी थी तब उन्होंने पार्टी से अलग रास्ता अख्तियार कर लिया लेकिन इससे उलट कुश्वाह ने शुक्रवार को साफ कर दिया कि वे पार्टी नहीं छोड़ने वाले हैं ऐसे में यह साफ है कि वे पार्टी में रह करी पार्टी ने तृत्व की टेंशन बढ़ाने का काम करते रहेंगे। नतीश कुमार के काफी करीबी रहे और जेडियू के राश्य पूर वध्यक्ष रसीपी सिंग ने पार्टी से स्तिफ़ा दे दिया था। नौकर शाही से सियासत में आए राम चंदर प्रसाद सिंग को नतीश के बाद नमबर दो माना जाता था। वे नतीश कुमार की उंगली पकड़ कर राजनिती में आगे बढ़े और जदियू की कमान तक संभाली। दीखे इस रिपोर्ट में। आर्सिपी का मोर्च बिहार के सियासत में आर्सिपी सिंग का नाम काफे मशूर है। आपको बता दे कि ये दो बार राजसबस सांसत और केंद्रिय मंत्री भी रह चुके हैं। लेकिन आर्सिपी सिंग पर बीजेपी से मिलकर जदियू को तोड़ने की साज़श का आरोप लगा है। इसके बाद नितीश कुमार ने उन्हें साइडलाइन कर दिया था। यहां तक के इसके बाद नितीश ने बीजेपी का साथ चोड़कर महागडबंदन में शामिल होकर सरकार बना भी ली। आर्सिपी सिंग और नितीश कुमार एक ही जले नालंदा और एक ही जाती ही कुर्मिस अमुदाय से आते हैं। ऐसे में दोनों ही नेताओं की दोस्ती काफी गहरी थी। और आर्सिपी देखते ही देखते नितीश के आँख नाक कान बन गए थे। वो एक समय नितीश के बाद जेडियू में नमबर दो की हैसियत रखते थे। नितीश ने जब जेडियू की कमान छोड़ी तो आर्सिपी ही राश्य अध्यक्ष बने थे। 2010 में आर्सिपी ने आईएएस से इस्तिफा दिया और नितीश कुमार ने उन्हें राज सभा भेजा। 2016 में वे पाटी की ओर से दोबार राज सभा पहुँचे और शरद यादब की जगा उच्छ सदन में नेता मनोनित किया गया। लेकिन तीसरी बार आज सभा न भेजे जाने के चलते उन्होंने केंद्रिय मंत्री के पद से स्तिफा दे दी। इसके बाद से वे नाराज चल रहे थे उन्होंने जदी उसे स्तिफा दे दिया था। के नाम को आगे बढ़ाया था। देखें इस रिपोर्ट में। बाद में हिंदुस्तान आवाम मोचा का गठन किया गया। इसके बाद वे NDA में शामिल हो गए। 2020 विधान सबच चुनाओं में उन्होंने नितीश की पाटे के साथ गठ बंधन किया था। जब नितीश कुमार ने बीजेपी का साथ छोड़ा और महागठ बंधन के सरकार बनाई तब जितन राम मांजी महागठ बंधन में आ गए। चुनाओी रणनीती कार प्रशांत किशोर इन दिनों बिहार में राजनितिक जमीन तलाशने में जुटे हैं। वे इन दिनों राज में जन सुराज यात्रा निकाल रहे हैं। कभी नितीश के करीबी रहे प्रशांत इन दिनों खुल कर उनके खलाफ बयानबाजी भी कर रह हैं वे लगतार कई मुद्दों पर नितीश को घेरते नजर आ रहे हैं देखें इस रिपोर्ट में पीके का नितीश पर निशाना भारत के राजुनितिक रणनीती कायर प्रशांत किशोर ने 2014 लोग सबद चुनाओं में नरेंद्र मोदी की चुनाओं रणनीती बनाई थी इस चुनाओं में बीजेपी को जीत मिली जिसके बाद प्रशांत किशोर ने बहार के ततकालीन मुख्यमंत्री नितीश कुमार की चुनाओं रणनीती बनाई बहार में चुनाओं जताने में मद परचा भी मिला था हाला कि बाद में प्रशांत किशोर को जदियों से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। शरत का मोर्चा शरत कुमार के इस फैसले ने शरत यादव का धैरे तोड़ दिया। शरत यादव ने विपक्षी खेमे में रहने का फैसला किया और 2018 में लोकतांत्रिक जनता दल नाम की नई पार्टी बनाने का एलान कर दिया। हाला कि बाद में उन्होंने मार्च 2022 में अपनी पार्टी का राज़त में विलाय कर दिया। बैरहाल नतीश बाबू के बिहार में नहले पर दहले का गेम काफी पुराना है। ऐसे में कई नेताओं ने जेडियों के खिलाफ मोर्चा निकाल कर नतीश बाबू से दगाबाजी की। वहीं कुछ मशूर नेता तो पार्टी में रहकर पार्टी से दगाबाजी खेल गए। अब देखना ये है कि इस नाम में आगे कौन से नए नाम जुड़ने वाले हैं। तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें कापिटल टीवी बिहार के साथ दीजे इजासत नमस्कार।